हेलो गाइस, मेरा नाम है मनीष ठाकुर और स्वागत है आपका Competitive Examspoint में। सो गाइस, आज जिस वीडियो, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड जनरल नॉलेज के बारे में, जी के टॉपिक्स। सो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप जो मेरी आने वाली जो वीडियोस हैं उनको मिस ना कर सकें। सो गाइस, आज से जो है HimachalPradeshGk की जो है वो सीरीज़ शुरू हो गई है। आज क्लास वन, क्लास वन है। सो अगर आप मेरी वीडियोस मिस नहीं करना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और जल्दी ही मैं जूनियर ऑफिस असिस्टेंट से रिलेटेड भी जो है एक सीरीज़ शुरू करने वाला हूं, तो वो सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है यमुना नदी का वैदिक नाम क्या है। तो यमुना नदी का वैदिक नाम क्या है, तो इसका जो सही आंसर है वो है कालिंदी। कालिं-, कालिंदी जो है यमुना नदी का जो है वैदिक नाम है। वैदिक का मीन एंशियंट, एंशियंट नेम है। और कालन-, कालिंदी नदी जो है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? कालिंदी, अ, मतलब यमुना नदी कौन सी डिस्ट्रिक्ट में जो है वो बहती है? तो ये बहती है आपकी सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में। सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में बहती है। कौन से, अ, स्थान से होकर जाती है? ये जाती है आपकी पौंटा साहिब। पौंटा साहिब से होके जो है आपकी यमुना नदी गुजरती है। और ये किस नदी की सहायक है? ये है आपकी गंगा नदी की सहायक। गंगा नदी की सहायक। देखिए यहाँ से कितने, अ, कितने क्वेश्चन बन गए। यमुना नदी का वैदिक नाम क्या है? कालिंदी। और ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में से बहती है? सिरमौर डिस्ट्रिक्ट। और कौन से स्थान से गुजरती है? पौंटा साहिब से। और किस नदी की सहायक है? गंगा नदी की सहायक। तो इस तरीके के जो है आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो अगर आपको, अ, ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो आप डेफिनेटली जो है वो एग्जाम में आंसर कर पाएंगे और आपको ये क्वेश्चन याद रखने हैं। और अगर बात करें बाकी ऑप्शन की, तो आपकी जो ये शिप्रा नदी है ये आपकी मध्य प्रदेश में से रिलेटेड है, मध्य प्रदेश में बहती है, मध्य प्रदेश में जो है वो, अ, मध्य प्रदेश से रिलेटेड है। और अगर बात करें परुष्णी, परुष्णी नदी, तो परुष्णी नदी जो है ये आपकी रावी नदी है। रावी नदी, रावी नदी का नाम जो है वैदिक नाम जो है वो परुष्णी है। और ये कितने किलोमीटर लंबी है? ये है सात सौ पच्चीस किलोमीटर, seven hundred twenty five kilometre जो है ये लंबी है आपकी रावी नदी। और इसके किनारे बसे जो आपके शहर हैं वो कौन-कौन से हैं? एक तो हो गया आपका लाहौर जो आपका पाकिस्तान में है, और एक हो गया आपका हिमाचल प्रदेश में चंबा। ये आपके जो शहर हैं वो रावी नदी के नज़दीक बसे हैं। रावी नदी जो है आपकी हिंदुस्तान से होते हुए पाकिस्तान में जाती है। अगर बात करें हम इसके, अ, लास्ट ऑप्शन की, असीकनी, ठीक है, तो असीकनी ब्यास नदी का व्य-, अ, तो इसका जो ये कौन सी नदी है? ये आपकी ब्यास नदी, ब्यास नदी को हम असीकनी नदी कहते हैं। असीकनी जो इसका नाम है वो वैदिक नाम ब्यास नदी का है। और असीक जो ब्यास नदी है वो कितने किलोमीटर लंबी है? ये आपकी है 470 किलोमीटर लंबी। और ये कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट में होती है? कुल्लू और मंडी, इन डिस्ट्रिक्ट में बहती हुई ये जाती है ब्यास असी ब्यास नदी। तो देखिए यहाँ से इस क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चन बन गए। तो आपने जो भी आ, मैंने आपको बताया आपने याद रखना है, और कौन कौन से क्वेश्चन जो इससे बन सकते हैं वो भी आपको याद रखने हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ब्यास नदी धौलाधार पर्वत श्रृंखला को किस स्थान पर काटती है? जैसे कि आपको पता है कि ब्यास नदी जो है कुल्लू से मंडी की तरफ बहती है, तो ब्यास नदी जो है धौलाधार पर्वत श्रृंखला को किस स्थान पर काटती है, धौलाधार रेंज को किस स्थान पर जो है काटती है? तो इसका जो सही आंसर है आपका वो है लारजी। लारजी जो है आपका सही आंसर है। लारजी आपने नाम सुना होगा, लारजी डैम। तो लारजी डैम जो है आपका वो मंडी डिस्ट्रिक्ट में है, तो मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। और इस डैम की इस जो लारजी जो परियोजना है, जो लारजी परियोजना है वो वहाँ से कितनी जो बिजली है, कितने मेगावाट बिजली हम जो है वो प्रोड्यूस करते हैं, हम करते हैं 126 मेगावाट बिजली जो है हम लारजी जो विद्युत परियोजना है उससे जो हम प्रोड्यूस करते हैं 126 मेगावाट, ठीक है। और इससे रिलेटेड अगर हम दूसरे पे जाए, रामपुर आपको पता है रामपुर आपका शिमला में है। और कुक्ती, कुक्ती जो है एक दर्रा है, एक पास है कुक्ती, और एक कहाँ है, ये लाहौल और लाहौल और भरमौर के बीच में है। कुक्ती जो है आपका लाहौल और भरमौर के बीच में जो है एक पास है। तो देखिए यहाँ से भी कितने क्वेश्चन बन गए, तो ये आप सबको जो है याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी झील हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में नहीं है? तो हमारे जो नीचे यहाँ ऑप्शन दिए हैं इनमें से कौन सी झील जो है हिमाचल के चंबा जिले में से नहीं है? तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन है वो है करेरी। करेरी झील जो है ये आपकी चंबा जिले में नहीं है, ये आपको मिलेगी धर्मशाला में, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। धर्मशाला में, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में है आपकी ये झील, करेरी झील। और ये 9 किलोमीटर दूर है धर्मशाला से करेरी झील, 9 किलोमीटर अवे फ्रॉम धर्मशाला। और इसको हम और कौन से नाम से बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम कुमारवाह झील, कुमारवाह झील। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आपके लिए, कुमारवाह लेक, ये जो है इसका दूसरा नाम है करेरी झील का। अगर बाकी के ऑप्शन हम देखें तो एक करेरी झील जो है कौन कितनी हाइट पे है आपकी? तो ये है आपकी 2934 मीटर की हाइट पे है सी लेवल से करेरी झील। और ये कौन सी रेंज में है? ये है आपकी धौलाधार की पर्वत श्रेणियों में, धौलाधार रेंज में आपकी करेरी झील। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा पहाड़ी दर्रा हिमाचल प्रदेश के कुल्लू और मंडी जिलों को जोड़ता है? तो कौन सा दर्रा जो है आपका, कौन सा पास आपका कुल्लू और मंडी जिलों को जोड़ता है? तो ये है आपका दुलची पास। दुलची जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये आपका जो है मंडी और कुल्लू जो डिस्ट्रिक्ट है उसको कनेक्ट करता है। अगर बाकी अगर देखें तो कुल्लू में और कौन कौन से पास हैं? तो कुल्लू में आपके पास हो गए एक डेबसा पास, डेबसा पास, ठीक है, एक हो गया आपका जलोड़ी पास, जलोड़ी पास, ये भी आपका कुल्लू में है। और जो हमारा सबसे हाईएस्ट पास है हिमाचल प्रदेश का सबसे हाईएस्ट पास कौन सा है? वो है रोहतांग। रोहतांग पास जो है हिमाचल का सबसे हाईएस्ट पास है। और जो बाकी ऑप्शन है इसके उसको हम देखते हैं। तो जलाशु, जलाशु पास कहाँ पे है आपका? तो जलाशु पास जो है आपका चंबा, चंबा में, चंबा और कांगड़ा के बीच में है। जलाशु पास आपका चंबा और कांगड़ा के बीच में है। और ये आपका जलोड़ी पास कहाँ पे है? तो जलोड़ी जो आपका पास है ये आपका कुल्लू में है, जैसे कि मैंने आपको बताया अभी। और ये आपका दराटी पास, दराटी पास है आपका डिस्ट्रिक्ट चंबा में, दराटी पास आपका चंबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पास हैं और ये आपको याद रखने हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कुल्लू के निर्मंड इलाके से कौन सा ऋषि जुड़ा है? जैसे कि आपको पता है कि निर्मंड एक जगह है कुल्लू में, वहाँ से कौन सा ऋषि जो है रिलेट करता है, कौन सा ऋषि जो है जुड़ा हुआ है? तो वो है आपका, इसमें सही ऑप्शन है आपका परशुराम। परशुराम ऋषि जो है वो कुल्लू के मंडी इलाके से जो है वो जुड़ा हुआ है। तो अगर बाकी अगर हम ऑप्शन की बात करें तो ब्यास जो आपका पहला ऑप्शन है, जो ब्यास ऋषि है वो कौन से इलाके से संबंध रखता है? वो रखता है कहलूर। कहलूर आपको पता है, कहलूर को क्या बोलते हैं आजकल हम? बिलासपुर। कहलूर जो है इसका पुराना नाम है बिलासपुर। तो ये आपका ब्यास ऋषि जो है आपका बिलासपुर से रखता है संबंध। और वशिष्ठ ऋषि, वशिष्ठ ऋषि रखता है आपका कुल्लू डिस्ट्रिक्ट से संबंध, कुल्लू से, कुल्लू से। और ये जो है इसका जो टेम्पल है वशिष्ठ टेम्पल आपने सुना होगा, ये है आपका मनाली में, मनाली में। और ये आपका विश्वामित्र, विश्वामित्र ऋषि आपका संबंध रखता है उत्तर प्रदेश से, उत्तर प्रदेश से संबंध रखता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले का रिवालसर गांव निम्नलिखित में से किससे जुड़ा है? हिमाचल प्रदेश के कौन से किससे जुड़ा है? ऑप्शन है आपका पद्म संभव, लोमश ऋषि, गुरु गोविंद सिंह और उपयुक्त सभी। तो इसमें जो सही ऑप्शन है आपका वो है उपयुक्त सभी। ये सभी के सभी जो तीनों ऊपर ऑप्शन है, ये सभी के सभी जो हैं रिवालसर गांव से जुड़े हुए हैं, रिवालसर गांव से किसी न किसी तरीके से जुड़े हुए हैं। जैसे कि आपको पता है कि रिवालसर को डूबता हुआ टापू बोला जाता है और इसको जो है डूबता हुआ टापू के नाम से जाना जाता है रिवालसर को। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि रिवालसर को कौन से नाम से जाना जाता है, तो आपका सही ऑप्शन होगा डूबता हुआ टापू के नाम से। और रिवालसर में जो है बौद्ध धर्म के लोग जो हैं वो ज़्यादा रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चमेरा झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो चमेरा झील कौन से ज़िले में हुई? चमेरा झील है आपकी चंबा जिले में। चंबा जिला, चंबा जो है इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। चंबा जिले में जो है आपकी चमेरा झील है। चंबा जिले में और कौन कौन सी झीलें हैं? एक तो आपकी होगी खजियार झील और दूस और कौन कौन सी? मनी महेश, मनी महेश झील और खजियार झील, ये जो है आपके चंबा जिले में है। बिलासपुर में होगी आपकी गो, गोविंद सागर लेक। जैसे कि आपको पता है कि गोविंद सागर जो लेक है वो मैन मेड लेक है और हिमाचल की सबसे बड़ी लेक है गोविंद सागर लेक, मैन मेड। और मंडी जिले में कौन कौन सी लेक होगी? मंडी में होगी आपकी पराशर, रिवालसर और कामरूनाग। ये मुख्य झीलें हैं मंडी जिले में, रिवालसर, पराशर और कामरूनाग। और सिरमौर जिले में कौन कौन सी झीलें होगी आपकी? सिरमौर में आपकी रेणुका झील और रानीताल झील, रेणुका झील और रानीताल झील। तो ये मुख्य झीलें थी जो मैंने आपको बताई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, न्यायमूर्ति मेहरचंद महाजन की आत्मकथा का शीर्षक कौन है? तो ये बुक जो है वो किसने लिखी थी? इस न्यायमूर्ति मेहरचंद महाजन की आत्मकथा का शीर्षक क्या है? टाइटल क्या था इस बुक का? तो इस बुक का टाइटल था लुकिंग बैक। ये ऑप्शन जो है इसमें सही हो जाएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अर्की की गोरखा विजय के लेखक कौन है? अर्की की गोरखा विजय के लेखक कौन है? तो ये है आपका सही ऑप्शन हो जाएगा आपका यूएस परमार, डी जो है आपका सही ऑप्शन होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में जुग्गा आंदोलन के कुछ किसानों ने आत्मदाह किया था और वो किस रियासत में हुआ था? तो अठारह सौ तिरासी ईस्वी में जो था वो सुसाइड किया था कुछ किसानों ने जुग्गा आंदोलन में, तो किस रियासत में था? वो था आपका कहलूर। सी जो है आपका सही ऑप्शन हो जाएगा इसमें, कहलूर। कहलूर को और हम किस नाम से जानते हैं? कहलूर को जानते हैं हम बिलासपुर के नाम से। बिलासपुर, कहलूर, बिलासपुर को हम कहलूर के नाम से जानते हैं। बिलास कहलूर जो था बिलासपुर का पुराना नाम था। और कुछ और आंदोलनों की बात करें तो सिरमौर में कौन सा आंदोलन हुआ था? सिरमौर में अगर आपने पढ़ा होगा तो सिरमौर में एक और आंदोलन हुआ था, पझौता आंदोलन। पझौता आंदोलन, पझौता आंदोलन हुआ था। और ये कब हुआ था? ग्यारह जून, ग्यारह जून उन्नीस सौ तरतालीस को। पझौता जो आंदोलन हुआ था वो हुआ था ग्यारह जून उन्नीस सौ तरतालीस को। और उस समय सिरमौर के राजा कौन थे? राजा थे राजेंद्र महाराजा राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रकाश। राजेंद्र प्रकाश जो था उस समय का राजा था सिरमौर का, जिस टाइम पझौता आंदोलन हुआ। चलिए बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गुग्गा मंडली किस दिन गांव-गांव जाकर जो है गुग्गा गाथा का गान करती है? तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन है वो है रक्षाबंधन। रक्षाबंधन के दिन जो है गुग्गा मंडली जो है गांव-गांव जाकर जो है गुग्गा गाथा का गुणगान करती है, गान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मई अठारह सौ पंद्रह में किस किले के पास अंग्रेजों और गोरखों में युद्ध हुआ जिसमें भक्ति थापा मारा गया? अठारह सौ पंद्रह ईस्वी, मई अठारह सौ पंद्रह में अंग्रेजों और गोरखों के में जो युद्ध हुआ था उसमें भक्ति थापा मारा गया था। तो वो कौन सा किला था? वो था मल्लाव का किला। मलाव के किले के, मलाव के किले में अठारह सौ पंद्रह में युद्ध हुआ था अंग्रेजों और गोरखों के बीच में, और उसमें भक्ति थापा जो था वो मारा गया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कांगड़ा रियासत के किस राजा ने अपनी बेटी का विवाह जो था ध्यान सिंह के बेटे से करने से मना कर दिया था और महाराजा रणजीत सिंह के क्रोध से अपनी जान और मान बचाने के लिए उसे भागना पड़ा था? तो कौन सा राजा था वो जिसने जिसको अपनी जान बचाने के लिए भागना पड़ा था? वो था अनिरुद्ध चंद। ऑप्शन जी सी जो था, ऑप्शन सी जो है इसमें वो सही आंसर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कहलूर रियासत का कौन सा राजा निसंतान मर गया और उसकी मौत के बाद उत्तराधिकारी के लिए संघर्ष हुआ? तो नेक्स्ट इसमें जो आपका सही ऑप्शन है वो है खड़कचंद। खड़कचंद जो था राजा, वो कहलूर रियासत का राजा था जिस निसंतान मर गया और उसके बाद जो है उत्तराधिकारी के लिए जो है उसके राज्य में जो है वो लड़ाई हुई, युद्ध हुआ, संघर्ष हुआ। और कहलूर आपको जैसे मैंने बताया कहलूर कौन सा कौन सी रियासत है, बिलासपुर को कहलूर कहते थे पहले, बिलासपुर रियासत को पहले कहलूर कहा जाता था। सो गाइस ये थे आज के जीके के क्वेश्चन। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और कमेंट में ज़रूर बताइए कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको पता थे और कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको नहीं पता थे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर बताइएगा और मैं कोशिश करूँगा कि आपको अच्छी से अच्छी जो है वो क्वेश्चन जो है अगली वीडियोस में लेके आऊँगा। अगली वीडियो में हम दोबारा डिस्कस करेंगे। शाम को जो है हर शाम को HPGK की क्लास जो है होगी, तो बिल्कुल भी देर मत कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप जो है आने वाली जो मेरी अपडेट्स हैं, आने वाली जो वीडियोस हैं वो मिस ना कर, कर पाएँ। धन्यवाद।